Hello friends, welcome to my YouTube channel. देखिए आज मैं आपको फ्रूट दिखा रही हूँ, वो स्ट्रॉबेरी है और देखिए कितने अच्छे से लग गई है। आज मैं इस वीडियो में आपके साथ शेयर करूँगी कि मैंने कोई पैसे खर्च नहीं किए, एक भी पौधा नहीं खरीदा और फिर भी देखिए मेरे यहाँ पर कितनी अच्छी स्ट्रॉबेरी लग गई और एक मैंने बहुत सारे पौधे एक ही प्लांट से प्रिपेयर किए हैं। तो ये वीडियो मैं आज आपके साथ शेयर करूँगी। इसकी थोड़ी सी देखभाल के बारे में भी आपको बताऊँगी। वीडियोस पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। तो विंटर में मैं आपके साथ हमेशा कहती रहती हूँ कि अब इस समय कोई fruitplant ना लगाए, हाँ बट आप एक प्लांट है इसे आप लगा सकते हैं स्ट्रॉबेरी को। और देखिए आप सोचेंगे कि गमले में भी आपको साइज़ नहीं मिलता, ये देखिए कितना मैच्योर हो गया है। बट हाँ थोड़ी सी क्या ध्यान रखना है वो भी मैं आपके साथ शेयर करूँगी, वरना थोड़ी सी गड़बड़ी भी हो जाती है। देखिए मैंने इस प्लांट को कभी नहीं लगाया, मैंने लगाया नहीं था, दो साल पहले इस प्लांट को लगाया था। और अभी देखिए क्या हुआ कि मेरे जो ये जैसे कि ये स्ट्रॉबेरी है कोई गिर गई होगी उस समय टूट के, तो इस मिट्टी में लगी रह गई और मेरे ये पौधे निकल आए। तो देखिए एक पौधे से इसमें क्या होता है, जैसे कि आपने पुदीना देखा होगा कि पुदीना को आप एक बार लगा दीजिए फिर वो पूरा बढ़ता जाता है, उसकी रूट्स निकलती जाती है, रनर की तरह बढ़ती है। तो सेम जो है स्ट्रॉबेरी भी इसी तरीके से। तो यानी कि आपने एक पौधा अगर लगा दिया तो मैंने इस एक पौधे से देखिए कितने सारे पौधे बना दिए और सामने मेरी बास्केट में भी लगे हुए हैं और मैं मेरे पास स्पेस नहीं था क्योंकि ऑलरेडी फिफ्टी फोर से ज़्यादा fruitplant है, तो इसलिए मैंने इन सिर्फ तीन बास्केट में ही नहीं रखा। देखिए इस तरीके से जैसे ये एक पौधा है और यहाँ से ये इस तरीके से बढ़ता जाता है और आप देखिए दो पौधे बन गए। तो मैंने यहाँ से जैसे इसे कटिंग कर करके इस तरीके से जब पौधे बने तो कई सारे पौधे तैयार कर लिए। तो यही इसका एक सबसे अच्छा होता है कि इसको देखिए जैसे एक पौधा यहाँ बन गया, एक यहाँ है और एक यहाँ है, तो इनको आप अलग-अलग सेपरेट करके लगा देंगे तो ये कई सारे पौधे जो बनकर तैयार हो जाते हैं। इस तरीके से स्ट्रॉबेरी में एक पौधा अगर आप देखिए, अब आपको जैसे कि मान के चलिए आपकी हार्वेस्टिंग हो जाएगी, समर में इनका आप थोड़ा सा ध्यान रखेंगे तो नेक्स्ट सीजन पर ये बहुत सारे इस तरीके से रनर्स बनाएँगे और आप अपना एक नया पौधा तैयार कर सकते हैं। इसे आप बीज से भी आसानी से लगा दे सकते हैं क्योंकि जो इसके सीड्स होते हैं ना, आप देख रहे हैं जो इसकी अपर जो इसकी होती है, इसके सीड्स इसमें बाहर होते हैं। ये इसे बीज से जो हम स्ट्रॉबेरी खाते हैं उसी बीज से आप इसे लगा सकते हैं। तो इसमें एक स्ट्रॉबेरी मेरी कोई गिर गई थी जैसे कि, तो वही से उसी से ये पौधे मेरे तैयार हुए हैं। और अब आप देखिए काफ़ी अच्छे इसमें फ्रूट आ रहे हैं। और देखिए एक नहीं एक दो नहीं है, काफ़ी सारे अंदर भी फ्रूट बने हुए हैं। तो आपको ये काम करना है कि या तो अभी भी आप जाएंगे, आपको किसी भी नर्सरी में पच्चीस तीस रुपये में चालीस रुपये में ये पौधा मिल जाएगा, आप अभी भी उसे लाके लगा देंगे तो ये बहुत आसानी से जो है आपके लग जाएगा। हाँ मिट्टी है थोड़ी सी ऐसी बनाइए आप जिसमें ज़्यादा पानी का जमाव ना हो, और इसके लिए आपको कोई बड़े कंटेनर की ज़रूरत नहीं है। इस तरीके की जो बास्केट्स होती हैं उनके अंदर भी बहुत अच्छे से लग जाते हैं, कोई बड़े गमले की ज़रूरत नहीं है। काफ़ी अच्छे से देखिए एक फैमिली की, मेरी जो छोटी फैमिली है, ये पाँच छः जो पौधे हैं हमारी रिक्वायरमेंट को पूरा कर देते हैं। और ये देखिए अभी भी देखिए यहाँ पर भी आ रही है। देखिए क्या हुआ, ये हैंगिंग हो रही थी और मौसम आजकल काफ़ी ख़राब है, बिल्कुल धूप नहीं आ रही है, तो मैं सोच रही थी मल्चिंग करूंगी, लेकिन देखिए मल्चिंग अगर आप इसकी बहुत ज़रूरी होती है। आपने इसका नाम ध्यान से अगर देखेंगे तो इसका नाम स्ट्रॉबेरी है, यानी कि बेरीज जो स्ट्रॉ के ऊपर लगती है। अगर आपको मार्केट में जो थोड़े सी भूसे टाइप है, पत्ती जो आता है, भूसा आता है लंबी लंबी जो आती है सब्ज़ी फ्रूट्स के शॉप पे आप जाएँगे तो वहाँ आपको उनके फ्रूट्स के अंदर लगी हुई रहती है तो उनको आप ला के यहाँ पर लगा दीजिए। मैं भी अभी थोड़े से कुछ लेकर आऊँगी। तो उससे क्या होगा, ये स्ट्रॉबेरी ख़राब नहीं होती, वरना मिट्टी के संपर्क में जैसे ही आएगी ख़राब हो जाएगी। आप ये देखिए, इसका साइज़ कितना अच्छा हो गया, बिल्कुल भी ये ख़राब नहीं है। लेकिन इसमें देखिए, ये मेरी क्या मिट्टी के संपर्क में आने से, ये देखिए, नीचे से ये गल गई है, ये देखिए। तो मैं इसे छोड़ दूँगी ताकि इसके सीड्स बन के नए पौधे प्रिपेयर हो जाएँगे, क्योंकि ये तो अभी ख़राब हो चुकी है। तो इसके बाद देखिए, अभी मैंने रिसेंटली मेरे पास ऐसा कुछ था नहीं, तो ये मल्चिंग के काम में ले सकते हैं आप। मूंगफली के छिलके, हाँ, अगर एक थोड़ा सा आपको ध्यान रखना पड़ेगा, अगर मूंगफली के छिलके में नमक है, क्योंकि अक्सर सिकाई होती है तो नमक में हो जाती है, तो उसका इस्तेमाल ना करें। ये मेरी बिल्कुल बिना सिकी हुई थी, तो ये जो छिलके मैंने निकाले थे इसमें नमक नहीं है, क्योंकि नमक अगर मिट्टी में छिलकों के साथ जाएगा तो उसका पीएच को बढ़ा देता है, इसलिए थोड़ी प्रॉब्लम आ सकती है। तो इसलिए आप इसे धोकर इसका इस्तेमाल करें। तो आप इसको, ये काम आपको इम्पोर्टेंट है जो ज़रूर करना है अगर आप स्ट्रॉबेरी लगा रहे हैं। स्ट्रॉबेरी में मंचिंग जो है बहुत इंपॉर्टेंट होती है। आज मैं भी कुछ दो थोड़ा सा जब कुछ फ्रूट लेकर आऊँगी तो वहाँ से जाके उनके पास से स्ट्रॉ लेकर आऊँगी। पिछली बार मैंने स्ट्रॉ भी लगाए थे, या सूखे पत्ते भी आप लगा सकते हैं, लेकिन वो ज़्यादा बेस्ट है, क्योंकि सूखे पत्ते क्या होते हैं, पानी के संपर्क में आके और जल्दी गलने लग जाते हैं। ये थोड़ा सा जो है मूंगफली का छिलका है, थोड़ा देर से गलता है। तो ये देखिए इस तरीके से इसमें छोटी छोटी ये बर्ड्स बनती है, और पहले देखिए इसमें फ्लावर्स आते हैं। ये देखिए कितनी सारी छोटी छोटी बर्ड्स आई हुई हैं इसके अंदर। ये देखिए ऐसा इसका फ्लावर होता है और उसके बाद ये बर्ड्स बनती हैं और फिर ये फ्रूट में कन्वर्ट हो जाती है। बहुत जल्दी इसका जो है, बहुत जल्दी से स्ट्रॉबेरी तैयार हो जाती है। अगर अभी भी आप इसका पौधा लाकर लगाएँगे तो लेट नहीं हुए, अभी भी आप आप लाकर जो है लगाइए। और बहुत आसानी से नर्सरी में आजकल अवेलेबल होता है, क्योंकि अभी आप सीड से ग्रो करेंगे तो बहुत टाइम लग जाएगा। पौधे लाइए, दो तीन पौधे लाकर लगाइए और उसके बाद इस तरीके की स्ट्रॉबेरी आपको मिल जाएगी। पंद्रह से बीस दिन के अंदर ही आपको मिल जाएगी, क्योंकि पौधा थोड़ा सा भी आप लेकर आएँगे तो वो मैच्योर होगा तो आसानी से लग जाएँगी। चीज़ जैसे कि हम और पौधों की मिट्टी तैयार करते हैं, सेम ऐसे ही हमें इसकी भी मिट्टी तैयार करनी है, पर मिट्टी हार्ड नहीं होनी चाहिए। और इस तरीके से बस स्ट्रॉ लगा दीजिए और बीच बीच में जैसे अपने अदर फ्रूट प्लांट्स को आप खाद वगैरह देते हैं वैसे इसे भी दें। जैसे कि मैंने अभी इसको थोड़ा सा मस्टर्ड का जो फर्टिलाइज़र होता है वो दिया था, बीच में एप्सम सॉल्ट दे देती हूँ और कभी-कभी इस तरीके से सीवीड का भी इस्तेमाल कर लेती हूँ। यानी कि जो फर्टिलाइज़र आपके पास होते हैं उन्हीं का इस्तेमाल करना है, कोई बहुत स्पेशल इसे केयर की ज़रूरत नहीं होती है। इसे जहाँ पर धूप अच्छी आ रही है उसको इस जगह पर रखें और विंटर में काफ़ी अच्छे से सर्वाइव करने वाला पौधा है। देखिए जैसे विंटर से किसी को प्रॉब्लम होती है, बट ये पौधा आपका बहुत अच्छे से चलेगा। जैसे कि देखिए सीवीड है, तो अब हम देखिए फर्टिलाइज़र का एक थोड़ा सा आपको और बता देती हूँ, ध्यान रखना है। पॉट हमारा बहुत छोटा है और ये प्लांट्स भी बहुत ज़्यादा बड़े नहीं होते हैं, तो ज़्यादा मात्रा में फर्टिलाइज़र नहीं देना है। जैसे अभी मेरा ये छोटी सी एक बास्केट है, तो बस हल्का सा इसके किनारे किनारे पर जो है मैं इसको इसमें डाल दूँगी।
और बस हल्की फुल्की सी वाटरिंग कर दीजिए। ऐसा भी नहीं कि पानी आपको बहुत ज़्यादा नहीं देना है, पानी का ध्यान रखें, विंटर है, क्योंकि वैसे अगर फंगस का इसमें बहुत ज़्यादा फिर डर हो जाएगा, तो इसलिए पानी का थोड़ा सा ध्यान रखें। और आपको भी इस तरीके से बहुत ही हेल्दी जो है स्ट्रॉबेरी मिलेंगी। इस बार अपने गार्डन में ज़रूर इस पौधे को ऐड कीजिए और मस्त सी जो है स्ट्रॉबेरी खाइए। Thank you.